jai shri Radhe दोस्तों, Kp ki Vani चैनल में आपका स्वागत है। रोजाना राशिफल से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Kp ki Vani को जरूर Subscribe करें। अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध को लेकर कोई भी परेशानी है तो हमें मैसेज के जरिए जरूर बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। राशि की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आपको अपनी शादी के बारे में जानना है कि आपकी शादी कब और किससे होगी, कैसा रहेगा आपका जीवन साथी, शादी कितनी दूरी पर होगी, जल्दी शादी के लिए क्या करें, तो इसके लिए आप अपना नाम, शहर का नाम, जन्मदिन और जन्म समय बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। प्लीज अधूरी जानकारी ना दे, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं मिल पाएगी। अगर आप लव मैरिज को लेकर भविष्यवाणी पाना चाहते हैं तो और अपना और अपने पार्टनर का पूरा विवरण कमेंट बॉक्स में दें, हम आपको जल्द से जल्द पूरी जानकारी देंगे। अगर आपको रिप्लाई करने में देरी होती है तो आप निराश ना हो, आपको जरूर जवाब दिया जाएगा। ज्योतिष शास्त्र में शादी के बारे में विस्तार से बताया गया है, इसी आधार पर गणना की जाती है और शादी के बारे में बताया जाता है आपकी शादी कब और किससे होगी। हालांकि ज्योतिष में केवल भविष्यवाणी की जाती है, ग्रह नक्षत्र में बदलाव के साथ ही इसमें भी बदलाव की संभावना अधिक रहती है। इसी गणना के आधार पर आज मैं आपको मकर राशि के लड़के और लड़कियों के बारे में भविष्यवाणी बताने जा रहे हैं कि आपकी शादी किन महीनों में हो सकती है। आइए जानते हैं। आधुनिक समय में लोग तीन तरह से अपनी राशि देखते हैं। पहला नाम अनुसार जानते हैं, दूसरा अंक ज्योतिष अनुसार जानते हैं, जबकि तीसरा कुंडली अनुसार जानते हैं। इनमें सबसे सटीक कुंडली होती है। अंक ज्योतिष गणना अनुसार दिसंबर 20 से लेकर 21 जनवरी के बीच जिनका जन्म होता है उनकी राशि मकर मानी जाती है। इस राशि के लड़के और लड़कियों का नाम के एच और जे और जी यानी कि ख, ज, ग से होता है, जैसे ज्योति, जीवन, गुड़िया, गरिमा, गगन आदि। इनके आराध्य देव भगवान शिव जी हैं, जबकि शुभ रंग आसमानी होता है। इस राशि के जातकों को मनचाहा फल प्राप्ति के लिए भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए। मकर राशि के लड़के और लड़कियों की शादी 21वें, 24वें अथवा 30वें वर्ष तक हो जाती है, जबकि शादी का महीना जनवरी, मई या जून हो सकता है। शीघ्र विवाह के लिए मकर राशि के लड़के और लड़कियों को शुक्ल पक्ष में चंद्रमा को जल में सफेद फूल डालकर अर्घ देना चाहिए। इससे शादी में आ रही बाधा दूर हो जाती है। ज्योतिष गणना के आधार पर आपको यह जानकारी दी गई, इसमें बदलाव संभव है। दोस्तों, इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डैशबोर्ड अथवा प्लेलिस्ट पर जाएं और अपनी राशि अनुसार वीडियो जरूर देखें। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी, लाइक, कमेंट और शेयर कर हमें जरूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माता रानी कृपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे, आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहे। आप सभी के प्यार और स्नेह के लिए आप सबको हृदय की गहराई से धन्यवाद करता हूँ। आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार, jai shri Radhe.